So hey what's up guys, welcome back to the new video. तो गाइस जैसे कि आप सबको पता है कि iPhone S E three काफ़ी जल्दी हमें जो है लॉन्च देखने को मिल सकता है। तो ये जो डिवाइस आपको एप्पल की तरफ से काफ़ी अच्छा डिवाइस देखने को मिल जाता है, क्योंकि इस बार आपको iPhone S E three में जो ये जो डिवाइस है वो एक TOTALLY CHANGE आपको देखने को मिल सकता है। चाहे वो बात हो डिज़ाइन की, बिल्ड क्वालिटी की, हर एक चीज़ इस डिवाइस की आपको बिल्कुल चेंज देखने को मिल सकती है। तो अगर आपने प्लान किया था iPhone S E three buy करने का, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंफॉर्मेटिव हो सकती है। तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि क्या ये डिवाइस आपके लिए वैल्यू फॉर मनी है या फिर आपको किसी और डिवाइस की तरफ जाना चाहिए। तो अगर आपको टॉपिक इंटरेस्टिंग लगा तो प्लीज गाइस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर बात कर लें इस स्मार्टफोन की कुछ क्विक स्पेसिफिकेशन यानी कि हाईलाइट स्पेसिफिकेशन के बारे में, तो यहाँ पर अगर बात करें डिस्प्ले के बारे में, तो यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट वन इंच की एक रेटिना डिस्प्ले देखने को मिलेगी और इसका डिजाइन आपको फ्लैट देखने को मिलेगा, जैसे कि आपको आईफोन ट्वेल्व सीरीज का हमें देखने को मिलता है। बात करें यहाँ पर प्रोसेसर की, तो यहाँ पर आपको ए फिफ्टीन चिप देखने को मिलेगी, ट्वेल्व मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा और एक ट्वेल्व मेगापिक्सल का ही फ्रंट कैमरा देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको थ्री थाउजेंड एम एच की लार्ज बैटरी लाइफ देखने को मिलेगी। सो ये देखो स्पेसिफिकेशन जो कि हमें हाईलाइटेड स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाते हैं। अगर आप जानना चाहते हैं इसकी डिटेल स्पेसिफिकेशन, तो वो वीडियो आप जाकर मेरे I card में चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर डिस्कस करें कि क्या ये स्मार्टफोन आपको बाय करना चाहिए या फिर आपको किसी और डिवाइस की तरफ जाना चाहिए, तो बेसिकली ये डिपेंड करेगा आपके यूसेज की तरफ, आपके पर्सनल यूसेज की तरफ कि आप किस तरह इस डिवाइस को यूज करते हैं। तो सबसे पहले अगर बात करें, अगर आप एक डिवाइस चाहते हैं अपनी बिल्ड क्वालिटी उसकी अच्छी हो, एक डेली टू डेली यूज के लिए अगर आप डिवाइस चाहते हैं, ये डिवाइस आपके लिए काफी अच्छा डिवाइस हो सकता है, क्योंकि इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है काफी अच्छी देखने को मिल जाती है और इसकी परफॉर्मेंस भी आपको अगर बात करें, आप इसमें डेली टू डेली ऐप्स भी अगर यूज करते हैं, यानी कि स्नैपचैट, यूट्यूब या फिर इंस्टाग्राम भी अगर आप यूज करते हैं, तो आपको काफी एक स्मूथ एक्सपीरियंस प्रोवाइड होगा इस डिवाइस में। तो यहाँ पर आपको ए फिफ्टीन चिप जो देखने को मिलती है वो एक काफी पावरफुल आपको मल्टीटास्किंग इस डिवाइस की काफी अच्छी देखने को मिल जाती है। तो डेली यूसेज डेली यूसेज के लिए आपके लिए ये जो डिवाइस है वो एक काफ़ी अच्छा डिवाइस हो सकता है। अगर बात करें इस स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो बिल्ड क्वालिटी तो आपको बिल्कुल ही एक अच्छा डिज़ाइन देखने को मिलता है एप्पल की तरफ से। इस बार इसमें आपको नॉच भी देखने को मिलेगी और इसमें आपको एक कम नॉच देखने को मिलेगी। इसका जो साइज़ है वो आपको जैसे आईफोन थर्टीन सीरीज़ में हमें देखने को मिलता है वैसे ही आपको इसमें iPhone se three में देखने को मिलेगा और इसमें आपको टच आईडी का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा, जो कि मेरे हिसाब से एक काफ़ी यूजफुल फीचर हो जाता है। अगर आप एक मास्क वेयर करते हैं कोरोना के कारण, तो आपके लिए डेफिनेटली टच आईडी काफ़ी आपको यूजफुल हो सकती है। तो डेली से डेली यूसेज के लिए आपके लिए ये जो डिवाइस है वो एक काफ़ी अच्छा डिवाइस हो जाता है। तो अगर बात करें सेकंड कंडीशन के बारे में, तो वो है इसकी गेमिंग। अगर आप एक स्मार्टफोन चाहते हैं गेमिंग के लिए, तो डेफिनेटली आपको इसमें बहुत सारी अच्छी गेमिंग आप इस डिवाइस में कर सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको latest chipset A fifteen chip देखने को मिलेगी, जो कि अब तक की सबसे पावरफुल चिप देखने को मिलती है एप्पल की तरफ से और अदर डिवाइसेस से भी। तो यहाँ पर आपको four G B RAM variant हमें देखने को मिलेगा, तो डेफिनेटली गेमिंग परफॉर्मेंस में एक काफ़ी अच्छा डिवाइस आपको देखने को मिल सकता है। अगर बात करें स्मार्टफोन की अगली कंडीशन के बारे में, तो वो है इसकी कैमरा। अगर आप एक डिवाइस चाहते हैं कैमरा क्वालिटी के रिगार्डिंग, तो ये भी डिवाइस आपके लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है, क्योंकि इसमें आपको ट्वेल्व मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा और इसमें ही आपको सिनेमैटिक मोड जैसे फीचर्स भी हमें देखने को मिल सकते हैं, जो कि आपको आईफोन थर्टीन सीरीज में हमें देखने को मिलेंगे। यानी कि इसमें आपको पोर्ट्रेट वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि मेरे हिसाब से एक काफ़ी अच्छा पॉइंट हो जाएगा। और इसमें आपको स्मार्ट एच डी आर का सपोर्ट देखने को मिलेगा, जिसमें कारण आपकी जो एच डी आर है, आपकी डायनेमिक रेंज काफ़ी अच्छे से कंट्रोल होगी। तो डेफिनेटली कैमरा क्वालिटी के रिगार्डिंग आपको एक, अगर आप एक स्मार्टफोन चाहते हैं कैमरा क्वालिटी के रिगार्डिंग, अगर आप फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी एक स्मार्टफोन में करना चाहते हैं और आपका बजट भी कम है, तो आपके लिए ये जो डिवाइस है वो एक काफ़ी अच्छा डिवाइस हो सकता है as compare to other devices से। और वहीं पर अगर बात करें इस स्मार्टफोन के बैटरी लाइफ के बारे में, तो बैटरी लाइफ तो आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। और इसमें अगर आप अगर बात करें फास्ट चार्जिंग के बारे में, तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि इसमें आपको पच्चीस वाट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाएगी, जो कि मेरे हिसाब से एप्पल की तरफ से काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिल जाती। बट वो जो चार्जर है वो आप एक्सटर्नल बाय करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको बॉक्स के अंदर नहीं देखने को मिलेगा। सो ये थी कुछ कंडीशंस जो कि आपके डिपेंड करते हैं आपके पर्सनल यूसेज की तरफ। अगर आप एक डिवाइस आते हैं बिल्ड क्वालिटी वाइज, तो आपके लिए इस डिवाइस काफ़ी अच्छा हो सकता है। कैमरा क्वालिटी वाइज भी आपको काफ़ी अच्छा डिवाइस देखने को मिल जाता है। बिल्ड क्वालिटी, परफॉर्मेंस, हर एक चीज़ इस डिवाइस की आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। अगर मैं बात करूं मेरे पर्सनल ओपिनियन की कि क्या ये डिवाइस आपको बाय करना चाहिए या फिर आपको किसी और डिवाइस की तरफ जाना चाहिए, तो अगर आपका budget basically sixty five sixty thousand के अंडर है, अगर आप एक स्मार्टफोन बाय करना चाह रहे हैं सिक्सटी थाउजेंड का, तो मेरे हिसाब से आपको ये डिवाइस ही बाय करना चाहिए as compare to other devices से। यानी कि सैमसंग का भी अगर आप कोई डिवाइस बाय करते हैं, यानी कि एस ट्वेंटी वन या फिर एस ट्वेंटी एफ ई, अब अगर आप कोई भी डिवाइस अगर बाय करते हैं सैमसंग की तरफ से, आपको ये जो डिवाइस है आपको iPhone se three की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि इसमें आपको काफ़ी अच्छी कैमरा क्वालिटी, परफॉर्मेंस, हर एक चीज़ इस डिवाइस की आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। और अगर आपने प्लान किया था आईफोन इलेवन बाय करने का, तो आपके लिए ये जो डिवाइस आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल सकता है, तो आपको डेफिनेटली इस डिवाइस के लिए वेट करना चाहिए। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, साथ वाला बेल आइकन दबाकर और पर सेलेक्ट जरूर करना ताकि आप कोई भी नोटिफिकेशन मिस ना कर सके। तो मिलते हैं अगली बार एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye.
I think we're made of something.